नमस्कार दोस्तों, हमारे BsSharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का, भक्तों का स्वागत है। आप सभी माता बहन भाई दोस्त दीपावली के दिन माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति के लिए अपने घर में पूजा भी करते हैं, घर को सजाते भी हैं। आप सभी की कामना रहती है कि माता लक्ष्मी की हमारे ऊपर कृपा दृष्टि बनी रहे। दीपावली एक ऐसा त्योहार है, इसको सभी मनाते हैं। दीपावली के दिन भाईचारा बढ़ाया जाता है, मिठाइयां दी जाती हैं और दीपावली के दिन माता लक्ष्मी का पूजन होता है, गणेश कुबेर लक्ष्मी की पूजा की जाती है। दोस्तों, लक्ष्मी माता की पूजा करने से सभी मनोकामना पूरी हो जाती है। दीपावली को रात को मां निशा रात्रि भी कहते हैं। ये वर्ष में एक बार आती है। इस दिन कोई भी उपाय किया जाए तो उस उपाय का फल 100% होता है। यंत्र मंत्र तंत्र साधना भी इसी दिन होती है। इसलिए दीपावली की रात को जो है ये उपाय जरूर करने चाहिए। दोस्तों, आप इन उपायों को जरूर करें। हम इन उपायों को बता रहे हैं, पर इन उपायों को जानने से पहले जो भी दोस्त हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, दीपावली की रात्रि को ये उपाय करना है, कुछ बातों का भी ध्यान रखना है। सबसे पहली बात, दीपावली के दिन जो है घर में साफ सफाई रखें, पूरे घर को सजाना चाहिए, माता लक्ष्मी का स्वागत की तैयारी करें। दूसरी बात यह ध्यान रखें, दीपावली के दिन कोई भी गरीब भूखा आपके दरबार पर आ जाए उसे निराश ना लौटाएं, भूखे को भोजन जरूर कराएं। तीसरा, दीपावली के दिन हनुमान जी को जो है आप भोग जरूर चढ़ाएं और हनुमान जी के सामने आप एक दीपक जलाएं, उसे सरसों के तेल का दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं और उसमें दो फूल डाल लौंग जरूर डाल दें। इससे सभी विपत्तियों का नाश होता है। अगला, आपको इस बात का ध्यान रखना है, दीपावली की रात्रि को माता लक्ष्मी को जो है जब आप प्रसाद चढ़ाएं तो गन्ना जरूर अर्पित करें और गन्ना जो है अर्पित करने के बाद में, भोग लगाने के बाद में खुद नहीं चूसना चाहिए। उस गन्ने को दूसरे दिन बहते हुए पानी में प्रवाहित करें तो घर के अंदर से दरिद्रता दूर हो जाती है। अगली बात का ध्यान रखें, दीपावली की रात्रि को जब आप पूजा कर रहे हैं, गणेश कुबेर लक्ष्मी की पूजा करते हैं, तो उस समय पर जो है आपको माता लक्ष्मी के सामने एक दीपक बड़ा जलाना चाहिए और चार छोटे दीपक जलाने चाहिए। बड़ा दीपक घी का और चार छोटे दीपक तिल के तेल के, ये जलाएं। लक्ष्मी माता के सामने एक लाल कपड़े का टुकड़ा रखें, उसके ऊपर पांच कमल गट्ठा के बीज, पांच पीली कौड़ी, पांच गोमती चक्र, ग्यारह रक्त गुंजा के दाने, एक टुकड़ा काली हल्दी का, ये सभी रख करके फिर सिंदूर अर्पित करें। ओम मां लक्ष्मी नमो नमः, इस मंत्र का जितनी बार जप कर सकते हैं आप जाप करें। और जाप करने के पश्चात इस सब की पोटली बना करके अपनी तिजोरी में रख दें। देखना धन की बरकत इतनी बढ़ेगी कि घर आप संभाल भी नहीं पाओगे, इतना धन माता लक्ष्मी कृपा से प्राप्त होगा। आपके घर में धन की एक बारिश आ जाएगी, माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त होगी, पर पूरे श्रद्धा विश्वास के साथ में करें। अगर किसी को नजर लगी हुई है, व्यापार में नजर लग गई है, घर में नजर लगी हुई है, एक फिटकरी का टुकड़ा लें और उस टुकड़े को जो है पूरे घर में सात बार घुमाएं। व्यापार स्थल पे या आप घर में कहीं भी जहां आपको नजर उतारनी है, सात बार घुमा करके उसे चौराहे पर फेंक करके आ जाएं, पीछे मुड़ के ना देखें। ये दीपावली की रात को ही करना है, तो देखना वहां से नजर दोष बिल्कुल दूर हो जाएगी। अगर कोई बीमार रहता है तो आप एक नींबू लें, उसमें पांच लौंग गाड़ें और नींबू को जो है रोगी के ऊपर से सात बार घुमा करके कहीं चौराहे पर फेंक करके आ जाएं। इस तरह से फेंकें किसी का पैर नहीं पड़े, साइड में फेंक दें, बीमारी उसकी दूर होने लग जाएगी। दोस्तों, अगर जो है घर के अंदर ग्रह कलेश है, अनेक प्रकार की कोई ना कोई समस्या आती रहती है, आप बहुत परेशान हो जाते हैं, तो आपको करना यह है कि ग्यारह गोमती चक्र लेकर के पीले कपड़े में बांध करके घर के मुख्य दरवाजे पर लक्ष्मी माता का ध्यान करते हुए लटका दें, घर की सारी परेशानियां दूर हो जाएगी। दोस्तों, इन बातों का ध्यान रखें और माता लक्ष्मी कृपा से अपने सारे कार्य सिद्ध करें। और दीपावली के दिन जो है माता लक्ष्मी को इत्र चढ़ाना ना भूलें। गुलाब का इत्र, गुलाब की अगरबत्ती माता लक्ष्मी को जरूर अर्पित करें। माता लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा बनी रहे। हमारी वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और उपायों के साथ में आगे की वीडियो मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा।